नमस्कार साथियों, Emitra यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो साथियों, आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं जो राजस्थान सरकार ने महात्मा गांधी स्कूल यानी इंग्लिश मीडियम महात्मा गांधी स्कूलों में जो विद्या संबल योजना की संतानवे सौ प्लस पदों पर जो भर्ती निकाली है। जी हाँ साथियों, आपके सत्तानवे सौ प्लस पदों पर जो भर्ती आपकी निकाली है उसमें साथियों पहले क्या था, लेवल टू के अंतर्गत केवल आपको गणित सब्जेक्ट के लिए ही यहाँ पर योग्यता के रूप में प्रदान किए गए थे आपके पद। लेकिन अब क्या है साथियों, लेवल टू में इन लोगों ने चेंज करके क्या कर दिया है, लेवल टू के अंतर्गत केवल आप गणित के ही नहीं साथियों, आप विज्ञान के भी स्टूडेंट इसके लिए आवेदन करेंगे। जी हाँ साथियों, पहले केवल क्या प्रावधान था, इन लोगों ने क्या प्रावधान रखा था कि गणित सब्जेक्ट के ही स्टूडेंट लेवल टू के लिए आवेदन अप्लाई कर सकेंगे, लेकिन इसको अब चेंज कर दिया है। तो क्या है संपूर्ण जानकारी, इसको हम आपको वीडियो के माध्यम से बताएंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा अनुरोध है, यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि हमारे यूट्यूब चैनल पर महात्मा गांधी इंग्लिश मीडियम में जो विद्या संबल योजना के लिए भर्ती निकली है, इसकी बिल्कुल जोनिंग तक की संपूर्ण जानकारी आपको हमेशा मिलती रहेगी। तो इसलिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए साथियों, वीडियो में डायरेक्ट आगे बढ़ते हैं। तो ये है साथियों आज के दैनिक भास्कर की खबर। शिक्षा विभाग ने गलती सुधारी, पहले एनसीटी पहले एनसीटीई के नियमों को किया था दरकिनार। अंग्रेजी माध्यम के शिक्षकों की अब लेवल टू में विज्ञान गणित के पदों पर होगी भर्ती। केवल साथियों इस भर्ती में किसका प्रावधान था, गणित सब्जेक्ट का। अब विज्ञान के भी साथियों इसमें होगी भर्ती। महात्मा गांधी स्कूलों के लिए हो रही अंग्रेजी माध्यम के शिक्षकों की भर्ती के मामले में शिक्षा विभाग ने ढाई महीने बाद गलती सुधारी है। तो आप सभी को पता है इसके फॉर्म साथियों काफ़ी दिन पहले साथियों चालू हो गए थे, शायद आपके इकतीस जनवरी से इसके फॉर्म साथियों चालू हो गए थे। तो ढाई महीने बाद सुधारी गलती, लेवल टू में पहले सिर्फ गणित विषय के पद पर भर्ती हो रही थी। जी हाँ साथियों, देखिए लेवल टू में पहले केवल गणित विषय के पद पर भर्ती हो रही थी, जो एनसीटीई के नियमों का उल्लंघन साथियों करता है।
एनसीटीई के नियमों में लेवल टू में केवल गणित विषय का कोई प्रावधान नहीं है। इसमें विज्ञान गणित के लिए ही भर्ती का प्रावधान है। रीट की पात्रता भी विज्ञान गणित में एक साथ साथियों मिलती है। अब विभाग ने गलती सुधार कर इसमें संशोधन करते हुए लेवल टू में विज्ञान गणित विषय कर दिया गया है। तो संशोधन करते हुए साथियों आपके लेवल टू में विज्ञान और गणित, जी हाँ साथियों, आपके लेवल टू में विज्ञान और गणित दोनों दोनों के ही अभ्यर्थी इसके लिए अब अप्लाई कर पाएंगे। वहीं आवेदन की अंतिम तिथि भी साथियों आपके बढ़ा दी गई और वेतन भी साथियों आपके बढ़ा दिया गया। वेतन की भी जानकारी हम आपको बताएंगे। वहीं आवेदन की अंतिम तिथि भी बढ़ा दी गई है। अब 10 अप्रैल तक आवेदन किया जा सकता है। इस गलती के कारण भर्ती प्रक्रिया पूरी होने में देरी होगी, क्योंकि विज्ञान विज्ञान ने गलती सुधार कर क्योंकि विज्ञान ने गलती सुधार सुधार कर फिर से आवेदन मांगे हैं, यानी आवेदन की प्रक्रिया फिर से शुरू की गई है। इससे अब आवेदन की अंतिम तिथि के बाद ही भर्ती का आगे प्रोसेस शुरू हो पाएगा। तो साथियों, जैसा कि हमने आपको बताया था कि 15 अप्रैल तक इसके साथियों रिजल्ट की संभावना बन जाएगी, लेकिन दोस्तों अब आपका रिजल्ट 15 अप्रैल तक नहीं आएगा, क्योंकि इसकी अंतिम तिथि को बढ़ाकर साथियों 10 अप्रैल तक कर दिया है। तो 10 अप्रैल तक तो साथियों आपके फॉर्म ही चलेंगे, क्योंकि इसमें अब विज्ञान के भी अभ्यर्थी साथियों फॉर्म भर पाएंगे। इसलिए अब इसका 15 अप्रैल को दोस्तों रिजल्ट नहीं आएगा। अब इसका रिजल्ट साथियों आपके अप्रैल के एंड में साथियों आएगा। जी हाँ साथियों, बिल्कुल आपके अप्रैल के एंड में अब इसका रिजल्ट आएगा। नौ साल नौ साल में बदल जाएगा मानदेय और पदनाम। यह भर्ती Rajasthan contractual hiring to civil post rules 2022 के तहत होगी। नियुक्ति सहायक अध्यापक के पद पर होगी। इनको प्रति माह सोलह हजार नौ सौ रुपये मानदेय दिया जाएगा। जी हाँ साथियों, फर्स्ट में फर्स्ट बार में तो आपको कितना वेतन मिलेगा? सोलह हजार नौ सौ रुपये आपको फर्स्ट में साथियों आपको वेतन मिलेगा। तो सोलह हज़ार नौ सौ फर्स्ट में आपको वेतन मिलेगा, मानदेय दिया जाएगा। शिक्षक के नौ साल पूरे करने पर उसका पदनाम व वेतन बदलेंगे। जी हाँ साथियों, आप जब नौ साल की ड्यूटी पूर्ण कर लोगे, नौ साल का आपका कार्यकाल हो जाएगा, उसके बाद आपके साथियों वेतन भी बढ़ जाएगा और पद का नाम भी साथियों चेंज हो जाएगा।
उनका नया पदनाम सहायक अध्यापक ग्रेड प्रथम, सहायक अध्यापक ग्रेड प्रथम का साथियों वो अध्यापक बन जाएगा और वेतन बढ़कर उनतीस हजार छः सौ रुपये हो जाएगा। जी हाँ साथियों, फर्स्ट में तो साथियों केवल आपको नौ साल तक तो आपको सोलह हज़ार नौ सौ रुपये ही मिलेंगे। इसके बाद साथियों नौ साल के बाद आपका कार्यकाल पूर्ण हो जाएगा नौ साल तक। फिर नौ साल के बाद आपको साथियों उनतीस हज़ार छः सौ रुपये प्रति माह साथियों आपको वेतन मिले करेगा। तो उनतीस हज़ार छः सौ रुपये वेतन साथियों नौ साल के बाद आपको मिलना चालू होगा और आपका पद भी, पद का नाम भी बदलकर साथियों अध्यापक ग्रेड प्रथम हो जाएगा। अब आपको आगे की प्रक्रिया को बताते हैं। इकतीस जनवरी से जारी है आवेदन। इस भर्ती के लिए इकतीस जनवरी से आवेदन मांगे गए थे। पहले एक मार्च आवेदन की अंतिम तिथि रखी गई थी, अब इसे बढ़ाकर सोलह मार्च साथियों किया गया था पहले, और अब प्रेजेंट में साथियों इसको बढ़ाकर इसके आवेदन की अंतिम तिथि को दस अप्रैल तक कर दिया गया, क्योंकि विज्ञान वर्ग के विज्ञान के भी साथी इसके लिए आवेदन करेंगे। इसलिए टोटल भर्ती की बात करें तो साथियों आपके संतानवे सौ बारह पदों पर ये भर्ती है। और लेवल फर्स्ट की बात करते हैं तो इसमें इकहत्तर सौ चालीस हैं। लेवल टू में पच्चीस सौ बहत्तर पद शामिल है। लेवल टू के पदों में विज्ञान गणित के हैं, आपके विज्ञान गणित के पद कितने हैं साथियों? बारह सौ छियासी। और अंग्रेजी के हैं लेवल टू के अंतर्गत साथियों आपके बारह सौ छियासी। दोनों के ही साथियों बराबर पद है, बारह सौ छियासी और बारह सौ छियासी। अब यह रहेगी योग्यता। योग्यता के बारे में बताते हैं अब क्या योग्यता रहेगी इसके लिए साथियों। विज्ञान गणित, विज्ञान गणित के लिए शैक्षणिक योग्यता न्यूनतम पचास प्रतिशत अंकों के साथ, यानी कि ग्रेजुएशन पर आपकी पचास परसेंट साथियों होनी चाहिए। विज्ञान गणित के लिए शैक्षणिक योग्यता न्यूनतम पचास प्रतिशत अंकों के साथ वैकल्पिक विषय के रूप में, एक वैकल्पिक विषय के रूप में chemistry, physics, botany, zoology, micro micro bio, जैव प्रौद्योगिकी, जैव रसायन विज्ञान व गणित में से कम से कम एक विषय के साथ अंग्रेजी माध्यम में स्नातक होना चाहिए। जी हाँ साथियों, इन सभी सब्जेक्टों में से किसी एक सब्जेक्ट का किसी, देखिए साथियों यहाँ पर दिया, स्पष्ट दिया हुआ है, में से गणित में से कम से कम एक विषय के साथ अंग्रेजी माध्यम में स्नातक होना चाहिए। तो जो सब्जेक्ट यहाँ पर दिए दी हुई है साथियों, ये आपकी सब्जेक्ट जो दी हुई है इनमें से कम से कम एक सब्जेक्ट के साथ अंग्रेजी माध्यम में आपका स्नातक यानी साथियों आपकी ग्रेजुएशन होनी चाहिए। अंग्रेजी माध्यम में किसी एक सब्जेक्ट, इनमें से ये छः सात सब्जेक्टों के नाम साथियों यहाँ पर दिए हुए हैं, इनमें से किसी एक सब्जेक्ट के साथ आपके इंग्लिश मीडियम से साथियों होनी चाहिए, यानी स्नातक है जो आपके अंग्रेजी माध्यम से होनी चाहिए। एक बार दोबारा से बता देते हैं साथियों हम आपको, chemistry, physics, botany, zoology, microbio, जैव प्रौद्योगिकी, जैव रसायन विज्ञान व गणित में से कम से कम एक विषय के साथ अंग्रेजी माध्यम में स्नातक होना चाहिए। तो इनमें से जो सब्जेक्ट दिए हुए हैं इनमें से कम से कम एक विषय के साथ आपके अंग्रेजी माध्यम में स्नातक यानी ग्रेजुएशन होनी चाहिए। वही अन्य योग्यता अभी रखी गई है जो कि पहले के अनुसार ही है। अधिकारियों ने जल्दबाजी में प्रक्रिया प्रक्रिया शुरू की थी। विभाग के अधिकारियों को इस संबंध में बता रहे थे, इस संबंध में बता रहे थे, लेकिन वो माने नहीं। गलती करने वालों के खिलाफ कार्रवाई भी होगी। अब गलती सुधार कर संशोधित विज्ञप्ति जारी की है। तो ये है साथियों आज की आपकी शिक्षा विभाग की खबर। तो साथियों आप विद्या संबल योजना से बिल्कुल ज्वाइनिंग तक की जानकारी चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें, जिससे आने वाले वीडियो के प्रत्येक नोटिफिकेशन साथियों आपके पास जरूर पहुंचे। तो जल्दी से साथियों जाकर आप विज्ञान विज्ञान सब्जेक्ट के भी छात्र अब इसके लिए आवेदन करें। फिर भी आपको कोई डाउट रहता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, आपकी समस्या का तुरंत समाधान किया जाएगा। धन्यवाद। वंदे मातरम।